नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। देखिए, आज तक आपने कई ऐसे एक्टर और एक्ट्रेस के बारे में सुना होगा जिनसे शादी करने के लिए सैकड़ों रिश्ते आते हैं और कह लेते हैं हजार रिश्ते भी आते हैं, लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि एक ऐसा भी एक्टर है जिसके लिए 6000 से ज्यादा शादी के प्रपोजल आ चुके हैं, बावजूद उसके वो एक्टर जो है अभी भी कुंवारा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड और टॉलीवुड को सुपरहिट फिल्म देने वाले Prabhas की। आपको बता दें कि आपने Prabhas को 2015 के बाहुबली में देखा होगा, जिसके बाद Prabhas बहुत फेमस भी हो गए। और उस, आपको बता दें 2015 के बाहुबली मूवी के बाद Prabhas काफी पॉपुलर एक्टर में से एक माने जाने लगे, जिसके बाद से आपको बता दें कि 6000 से ज्यादा जो है शादी के रिश्ते Prabhas के लिए आना शुरू हो गया। क्या है पूरी कहानी, आइए आपको बताते हैं विस्तार। बाहुबली Prabhas 44 साल के हो चुके हैं। भारत में पैन इंडिया फिल्मों का ट्रेंड लाने वाले Prabhas की जब भी कोई फिल्म रिलीज होती है तो साउथ में कई शहर सजा दिए जाते हैं। हालांकि एक समय ऐसा था जब Prabhas हीरो नहीं बनना चाहते थे, लेकिन चाचा की जिद पर जब Prabhas फिल्मों में आए तो उनका शुरुआती सफर आसान नहीं रहा। बता दें 23 अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी को Prabhas का जन्म मद्रास के तमिलनाडु में हुआ था। उनका पूरा नाम उनका पूरा नाम उप्पलापति वेंकट सूर्यनारायण Prabhas राजू है। साउथ के पॉपुलर प्रोड्यूसर उप्पलापति सूर्यनारायण के बेटे हैं। तीन भाई बहनों में Prabhas सबसे छोटे हैं। बता दें Prabhas की शुरुआती शिक्षा भीमराव के डीएनआर स्कूल से हुई है। Prabhas ने हैदराबाद के नालंदा कॉलेज से पढ़ाई पूरी करने के बाद सत्यानंद फिल्म इंस्टीट्यूट विशाखापट्टनम में दाखिला लिया था। फिल्मी परिवार से होने के बावजूद Prabhas कभी हीरो नहीं बनना चाहते थे। वो चाहते थे कि होटल बिजनेस करें, क्योंकि उन्हें खुद भी कि Prabhas जो है वो फिल्म जगत से कैसे जुड़े। Prabhas के घर वाले चाहते थे कि वो फिल्मों में आए। एक दिन उनके चाचा ने उन्हें एक फिल्म का ऑफर दिया। वे चाहते थे कि Prabhas ही फिल्म के हीरो बने, क्योंकि उस फिल्म में हीरो का किरदार काफी हद तक Prabhas के असली किरदार से मिलता था। Prabhas काफी दिनों तक मना करते रहे, लेकिन परिवार वालों की खातिर आखिरकार उन्होंने फिल्म साइन कर ली। वो फिल्म साल 2002 में रिलीज हुई। फिल्म का नाम ईश्वर था। हालांकि इस फिल्म से Prabhas को कोई खास पहचान नहीं मिली। इसके बाद वो 2004 की फिल्म वर्षन में दिखे, जिससे उन्हें साउथ इंडस्ट्री में पहचान हासिल हो गई।
बता दें, साल 2005 में Prabhas एस एस राजामौली की फ़िल्म छत्रपति में नज़र आए। इस फ़िल्म से Prabhas की यूनिक स्टाइल और चार्म दर्शकों को पसंद आने लगा, जिससे उन्हें स्टारडम हासिल हुआ। आगे Prabhas ने डार्लिंग, मिस्टर परफेक्ट और रेबल जैसी कई हिट फ़िल्मों में काम किया। 2015 में फ़िल्म बाहुबली से देश भर में उन्हें पॉपुलैरिटी हासिल हुई। आपको बता दें, Prabhas 2014 में रिलीज़ हुई फ़िल्म एक्शन जैक्शन में भी दिखे थे। वो फ़िल्म के गाने पंजाबी मस्त में दिखे थे। हालाँकि पहली बॉलीवुड फ़िल्म से उन्हें देश में कोई पहचान नहीं मिली। 2015 में रिलीज़ हुई फ़िल्म बाहुबली की तैयारी 2011 में शुरू हो चुकी थी। सबसे पहले फ़िल्म में अमरेंद्र बाहुबली का रोल ऋतिक रोशन को ऑफ़र किया गया था। हालाँकि उन्होंने इस फ़िल्म को करने से इनकार कर दिया। ऋतिक के इनकार के बाद इस फ़िल्म को Prabhas को दिया गया था और कई महीनों तक अपनी बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन पर काम किया। उन्होंने दमदार अमरेंद्र बाहुबली के रोल के लिए 105 किलो वज़न कर लिया था। ये उनके करियर की 18वीं फ़िल्म थी। बता दें, इस फ़िल्म में काम करने के लिए Prabhas ने पाँच साल तक कोई दूसरी फ़िल्म साइन नहीं की। ये वो भी दौर था जब उनको कई बड़ी फ़िल्मों के ऑफर्स भी आए, पर उन्होंने सभी ऑफर्स ठुकरा दिया। रिलीज़ के बाद ये फ़िल्म उनके करियर की सबसे बड़ी हिट साबित हुई। लेकिन इस फ़िल्म में काम करते वक्त Prabhas को आर्थिक तंगी का भी सामना करना पड़ा, क्योंकि उस समय इस फ़िल्म के अलावा उनके पास कोई दूसरा सोर्स ऑफ़ इनकम नहीं था। 2015 में फ़िल्म को तेलुगु, तमिल, हिंदी और मलयालम भाषा में देश भर की 4000 स्क्रीन्स पर रिलीज़ किया गया था। फ़िल्म बाहुबली तेलुगु और साउथ सिनेमा की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म थी। साथ ही ये भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली हिंदी डब फ़िल्म भी रही। ये दोनों रिकॉर्ड इसकी sequel film Baahubali the conclusion ने तोड़ा है। Prabhas की फ़िल्म बाहुबली भारत की पहली फ़िल्म है जिसने महज 10 दिन में हज़ार करोड़ रुपए कमाए थे। फ़िल्म बाहुबली से पैन इंडिया स्टार बनने के बाद Prabhas के फ़ैन फॉलोइंग कई गुना बढ़ गए। इस फ़िल्म के बाद उन्हें 6000 लड़कियों ने शादी के लिए प्रपोज किया था। हालाँकि कहा जाता है कि Prabhas के परिवार ने उनका रिश्ता पहले ही कहीं तय कर दिया है। 2015 में रिलीज़ हुई बाहुबली ने Prabhas की ज़िंदगी बदल दी और उन्हें पॉपुलर एक्टर में से एक माने जाने लगे। देखा किस तरीके से 2015 में रिलीज़ हुई बाहुबली के बाद से Prabhas का क्रेज जो है वो बढ़ता जा रहा है और किस तरीके से Prabhas की अगर एक भी फ़िल्म रुक जाती है तो किस तरीके से जो पब्लिक है वो अपनी जान तक देने के लिए तैयार हो जाती है। और तो और Prabhas के लिए अभी तक 6000 रिश्ते भी आ चुके हैं। बावजूद इसके Prabhas अभी कुंवारे हैं। आपकी इस वीडियो पे क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे News4Nation.